हेलो बच्चों, सबको बहुत बहुत गुड आफ्टरनून। I hope आप सब लोग बहुत बढ़िया हैं और तैयारी भी अच्छी तरह कर रहे हैं। तो ये जो गियर अप बैच चल रहा है उत्कर्ष की तरफ से, उसका आज दूसरा लेक्चर है। और जैसा कि मैंने आपसे कहा था, आज हम किसकी बात करने वाले हैं बच्चों? पादप जगत या plant kingdom की। तो पिछले लेक्चर में जब हमने जैविक वर्गीकरण का गियर अप क्वेश्चंस देखे थे, आज क्या लेकर आया हूं? Plant kingdom. तो क्लास के अंत तक बने रहिएगा क्योंकि आज हम एमसीक्यूज करने वाले हैं। बेसिक थ्योरी जो इंपॉर्टेंट है वो भी साथ में देखने वाले हैं। ठीक है भाई, तो तैयार हो आप लोग? आ जाओ, चालू करते हैं हम लोग पादप जगत या plant kingdom. अब आपको जैसा अंदाजा हो गया होगा, जब हम चैप्टर को पूरी तरह रिवाइज करेंगे तो स्टेटमेंट्स या कथन वाले क्वेश्चन में ज्यादा मजा आता है। तो क्या क्वेश्चन है बच्चों, आइए। Which of the following statements are correct? हमको क्या पता लगाना है कौन से, से कथन सही है। और इन स्टेटमेंट्स में हम किसकी बात कर रहे हैं? तीन टर्म्स हैं बच्चों हमारे पास, समयुग्मकी यानी आइसोगेमी, असमयुग्मकी यानी अनाइसोगेमी और अंडयुग्मी यानी ऊगेमी। तो आपको पता होगा जब हम लैंगिक जनन की बात करते हैं शैवालों में या पादपों में, तो लैंगिक जनन में हम तीन प्रकार की बात करते हैं, आइसोगेमी बच्चों समयुग्मी, अनाइसोगेमी और ऊगेमी जिसे अंडयुग्मी भी कहते हैं। तो कैसे ध्यान रखते हो? आइसो मतलब सम, आइसो मतलब सम का मतलब होता है एक जैसे, तो आइसोगेमी मतलब एक जैसे, युग्मक एक जैसे होंगे, तो युग्मक साइज में सिमिलर होंगे यानी माप में समान होंगे। तो आइसोगेमी का मतलब ही होता है सेम। अगर दोनों युग्मक हैं, नर और मादा युग्मक, मेल और फीमेल गैमीट्स हैं, वो सेम हैं, सेम साइज के हैं, तो यानी आइसोगेमी। अनाइसोगेमी का मतलब, अनाइसो का मतलब ही होता है डिसिमिलर, असमान, जो समान ना हो। तो अनाइसोगेमी में गैमीट सिमिलर साइज के होंगे? नहीं, ये गलत हो गया। अनाइसो का मतलब ही विषम है, डिफरेंट है, अलग अलग है, तो वो एक जैसे एक समान साइज के नहीं होते। और तीसरा होता है बच्चों ऊगेमी, अंडयुग्मी। इसमें क्या होगा? ऊगेमी में नर युग्मक मेल गैमीट छोटा होता है और गतिशील यानी मोटाइल होता है, और जो फीमेल गैमीट है यानी अंडयुग्मी, जो अंडा है फीमेल युग यानी मादा युग्मक, वो बड़ा होता है और वो गतिशील या मोटाइल नहीं होता। तो देखो, fusion between one large, large तो सही है लेकिन मोटाइल नहीं होता।
और स्मॉल तो सही है, नर युग्मक मेल गैमीट छोटा तो होगा लेकिन नॉन मोटाइल नहीं होता, मोटाइल होगा। तो तीस सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है, थर्ड स्टेटमेंट भी गलत है, केवल कौन सा स्टेटमेंट सही है बच्चों? फर्स्ट। तो ये याद रखना आप लोगों को पास कि ये आइसोगेमी, अनाइसोगेमी और ऊगेमी तीनों टर्म्स एनसीईआरटी में हैं। तो आइसो का मतलब सेम, अनाइसो मतलब डिसिमिलर, और ऊगेमी में मेल गैमीट नर युग्मक छोटा होगा, मोटाइल यानी गतिशील होगा, और फीमेल युग्मक जो है गैमीट बड़ी होगी और अगतिशील यानी नॉन मोटाइल होगी। तीनों टर्म्स एनसीईआरटी में है, पता होने चाहिए। ठीक है बच्चों, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statements are incorrect. आपको गलत पता लगाने हैं, आपको इन कथन किसकी बात हो रही है, गलत, कितने इनकरेक्ट हैं, कितने गलत हैं। तो आओ एक एक करके। पहला फीचर है बच्चों, रेड एल्गी की बात हो रही है यानी लाल शैवाल, और क्वेश्चन है रेड एल्गी में फ्लैजिला प्रेजेंट होते हैं। अब याद रखना यही पहचान, कभी भी आपको red algae, green algae, brown algae में पहचान करनी हो तो रेड एल्गी जो है वो नॉन मोटाइल होती है। अगर क्वेश्चन आ जाए ऐसी शैवाल बताइए, ऐसी एल्गी बताइए जिसमें नॉन मोटाइल गैमीट्स होते हैं, ऐसी एल्गी बताइए जिसमें नॉन मोटाइल स्पोर्स होते हैं, मतलब जिनके बीजाणु भी अगतिशील हैं, जिनके युग्मक भी अगतिशील हैं, तो वो क्या होती है? रेड एल्गी। क्या होगी भाई? रेड एल्गी होगी। तो फ्लैजिला आर प्रेजेंट, ये तो गलत हो गया, ये स्टेटमेंट तो इनकरेक्ट है, क्योंकि रेड एल्गी के गैमीट्स हों, रेड एल्गी के स्पोर्स हों, नॉन मोटाइल होंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, floridean starch. Floridean starch red algae में पाया जाता है, बिल्कुल। रेड एल्गी में स्टोरेज फूड कौन सा होता है? Floridean starch. ब्राउन एल्गी में कौन सा होता है? लैमिनारिन और मैनिटोल। तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। अब इसके साथ साथ क्या क्या ध्यान में रखोगे सर? ये फ्लोरिडियन स्टार्च कैसा होता है? स्टार्च तो पता है, फ्लोरिडियन स्टार्च, तो स्टार्च के अंदर अमाइलोपेक्टिन होता है बच्चों, वो ब्रांच्ड होता है। तो अमाइलोपेक्टिन से ज्यादा ब्रांचिंग किसमें होती है? Floridean starch. तो फ्लोरिडियन स्टार्च एक स्टार्च का ही रूप है, लेकिन एक ऐसा स्टार्च है जिसमें अमाइलोपेक्टिन से ज्यादा शाखाएं, अमाइलोपेक्टिन से ज्यादा ब्रांचेस होती हैं। फ्लोरिडियन स्टार्च आपको रेड एल्गी में मिलेगा, लैमिनारिन और मैनिटॉल ब्राउन एल्गी में मिलेंगे, और सिंपल स्टार्च आपको ग्रीन एल्गी में मिलेगा, स्टोर्ड फूड।
तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट हो गया। फिर है spirulina. Spirulina is not used as food supplement, it is used. ये भी क्या हो गया? इनकरेक्ट। तो स्पाइरुलिना आपको पता होगा बच्चों, वैसे तो ब्लू ग्रीन एल्गी है और ये एक सिंगल सेल प्रोटीन के रूप में काम करती है और ये सप्लीमेंट के रूप में यूज की जाती है। तो ये क्या हो गया? इनकरेक्ट। तो यही पूछा है कौन कौन से इनकरेक्ट हैं। पहला इनकरेक्ट है, चौथा इनकरेक्ट है। पांचवा स्टेटमेंट है बच्चों, ब्रायोफाइट्स को हम plant kingdom के एम्फीबियंस, उभयचर कहते हैं। सबको पता होगा क्यों कहते हैं। ब्रायोफाइट्स को एम्फीबियंस ऑफ plant kingdom इसलिए कहते हैं क्योंकि इनको फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए, इनको निषेचन के लिए जल चाहिए होता है, इसलिए एम्फीबियंस। तो इनको हम करेक्ट मान के चलते हैं। तो इनकरेक्ट हमारे पास कौन सा हो गया बच्चों? फर्स्ट हो गया, फोर्थ हो गया। इसमें क्या-क्या चीजें याद रखनी है भाई? सिंगल सेल प्रोटीन के एग्जाम्पल्स भी याद रखना। एनसीईआरटी अगर आपने अच्छी तरह पढ़ी है तो सिंगल सेल प्रोटीन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में जो स्ट्रैटेजीज वाला चैप्टर है, स्ट्रैटेजीज, उसमें सिंगल सेल प्रोटीन के बारे में दे रखा है। स्पाइरुलिना एक सिंगल सेल प्रोटीन का एग्जाम्पल है, क्लोरेला एक सिंगल सेल प्रोटीन का एग्जाम्पल है, मिथाइलोफाइलस, मिथाइलोट्रोफस एक सिंगल सेल प्रोटीन का एग्जाम्पल है। और एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग एनसीईआरटी के ट्वेल्थ के चैप्टर में मशरूम को भी सिंगल सेल प्रोटीन में डाल लिया है। तो याद रखना ये सिंगल सेल प्रोटीन के एग्जाम्पल, सबसे कॉमन एग्जाम्पल्स में स्पाइरुलिना और क्लोरेला। स्पाइरुलिना एक ब्लू ग्रीन एल्गी है, क्लोरेला एक ग्रीन एल्गी है। तो याद रखना बच्चों। शाबाश, चलें आगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अब आपको बताने हैं which of the statements are incorrect. कौन से स्टेटमेंट जो हैं वो इनकरेक्ट है, याद रखना। गलत कथन बताने हैं आपको। क्या बताना है? गलत कथन। पहला है जिम्नोस्पर्म्स। जिम्नोस्पर्म्स मतलब अनावृत बीजी। तो जिम्नोस्पर्म्स वो होते हैं जिनमें जो ओव्यूल्स हैं, ओव्यूल्स मतलब बीजांड, वो ओवरी वॉल से ढके रहते हैं। जिम्नोस्पर्म में ओव्यूल यानी बीजांड ओवरी से, अंडाशय से ढके रहते हैं क्या? नहीं ना। तो ये स्टेटमेंट तो रॉन्ग है, मतलब इनकरेक्ट है, क्योंकि जिम्नोस्पर्म्स को हम कहते ही हैं plants with naked ovules. Gymnosperms अनावृत बीजी, नाम में ही है कि भाई ओव्यूल्स जो हैं बीजांड हैं, वो नंगे हैं, कपड़ा नहीं पहन रखा है उन्होंने, उन्होंने ऐसे ओवरी की यानी अंडाशय की पवरत नहीं है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों? रूट्स इन सम जेनेरा, कुछ जीनस की मूल कवक फंगाई के साथ एसोसिएटेड रहती है, जिसे माइकोराइजा कहते हैं। बिल्कुल ये हमने देखा है। पाइनस के जो जड़ें हैं वो किसके साथ रहती हैं? वो कवक के साथ, फंगाई के साथ माइकोराइजा के रूप में पाई जाती हैं। तो ये स्टेटमेंट तो का है भाई, करेक्ट है। फिर तीसरा है बच्चों कोरेलॉइड रूट्स, कोरेलॉइड जड़ें, प्रवाल मूल, ये कहां पाया जाता है? तो याद रखना plant kingdom में जिम्नोस्पर्म्स होते हैं। जिम्नोस्पर्म्स में दो इंपॉर्टेंट उदाहरण है जड़ों के, एक तो जिम्नोस्पर्म में पाइनस आता है और एक साइकस आता है। तो सीसी याद रखना भाई, क्या याद रखोगे? सीसी। सीसी मतलब साइकस जो है उसमें कौन सी जड़ें पाई जाती हैं? Coralloid roots. कोरेलॉइड रूट्स को हिंदी में प्रवाल मूल कहते हैं। तो साइकस के अंदर जो कोरेलॉइड रूट्स होते हैं उसमें क्या है? उसमें कौन सहजीविता, कौन सिम्बायोसिस दर्शाता है? नील हरित शैवाल या ब्लू ग्रीन एल्गी। इन कोरेलॉइड रूट्स में आपको क्या मिलेंगे? ब्लू ग्रीन एल्गी मिलेगा, साइनोबैक्टीरिया मिलेगा, नॉस्टॉक एनाबीना मिलेंगे जो नाइट्रोजन फिक्स करते हैं। तो coralloid roots are not associated with nitrogen fixing cyanobacteria, they are, मतलब ये भी इनकरेक्ट है। तो याद क्या रखोगे स्टेटमेंट से? कोरेलॉइड रूट्स किसमें मिलने वाले हैं? कोरेलॉइड रूट साइकस में मिलते हैं। साइकस के अंदर कोरेलॉइड रूट्स में क्या मिलेंगे? ब्लू ग्रीन एल्गी यानी साइनो जीवाणु, और क्या फिक्स करेंगे? नाइट्रोजन स्थिर करने में काम करते हैं। फिर चौथा है बच्चों एम्ब्रियो सैक। अब भ्रूण कोश क्या होता है बताओ तो फटाफट। अरे एम्ब्रियो सैक भ्रूण कोश पढ़े हो? एम्ब्रियो सैक मादा युग्मकोद्भिद होता है, फीमेल गैमेटोफाइट। एंजियोस्पर्म्स में, आवृत बीजियों में जो भ्रूण कोश एम्ब्रियो सैक क्या रिप्रेजेंट करता है? Female gametophyte. फीमेल गैमेटोफाइट में कितने केंद्रक, कितने न्यूक्लियस होते हैं? आठ न्यूक्लियस होते हैं। कितने सेल्स होते हैं? सात सेल्स। तो सेवन सेल्ड एट न्यूक्लियाई वाला जो एम्ब्रियो सैक है वही फीमेल गैमेटोफाइट होता है। तो उसमें क्या होता है बच्चों? थ्री सेल्ड एग अपैरेटस होता है। बिल्कुल थ्री सेल्ड एग अपैरेटस होता है जिसमें एक अंड कोशिका, एक एग होता है, दो सिनर्जिड्स होते हैं, दो सहायक कोशिकाएं होती हैं। तो एक एग सेल है और एक सिनर्जिड होता है का गलत। कितने सिनर्जिड्स होते हैं? दो। कितने सिनर्जिड्स होते हैं? दो। तो ये भी गलत हो गया भाई।
ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो पहला गलत है और पहला गलत है, दूसरा सही था, तीसरा गलत है और पांच चौथा गलत है भाई। तो पहला, तीसरा और चौथा स्टेटमेंट गलत हो गया। तो सिंपल कोरेलॉइड रूट्स आपको मालूम चल गए। माइकोराइजल रूट्स भी जिम्नोस्पर्म्स में होते हैं, जिसमें पाइनस का उदाहरण याद रखना। तो सिनर्जिड्स कितने होंगे? दो। ठीक है बच्चों, अब मैंने कहा था देखो मैच द कॉलम्स भी आते हैं नीट में, आपको स्टेटमेंट्स के अलावा मैच करने को भी क्वेश्चंस आएंगे। तो मैच कॉलम्स में क्या याद रखोगे? क्लमाइडोमोनास, वॉल्वॉक्स, फ्यूकस, स्पाइरोगायरा। सबसे पहले तो एल्गी कौन कौन से हैं पता होना चाहिए। क्लमाइडोमोनास कौन सा एल्गी है भाई? ग्रीन एल्गी है। क्लमाइडोमोनास कौन सा एल्गी है? ग्रीन एल्गी, लेकिन कैसा है? कैसा है? एक कोशिकीय है, यूनिसेल्यूलर है। तो क्लमाइडोमोनास पढ़ तो plant kingdom में रहे हो, है यूनिसेल्यूलर ग्रीन एल्गी, लेकिन पांच जगत के आधार पर रखोगे कहां पर? प्रोटिस्टा। याद रखना, बार बार बता रहा हूं। वॉल्वॉक्स का है भाई, वॉल्वॉक्स भी तो ग्रीन एल्गी है। वॉल्वॉक्स का डायग्राम भी एनसीईआरटी में है, कॉलोनी के रूप में पाया जाता है, कॉलोनियल एल्गी है। कॉलोनी के रूप में कौन सा एल्गी मिलता है? वॉल्वॉक्स। फ्यूकस का है भाई ब्राउन एल्गी, फ्यूकस का है ब्राउन एल्गी, और विशेष है फ्यूकस ब्राउन एल्गी स्पेशल क्यों है? क्योंकि ज्यादातर तो सारे शैवाल, ज्यादातर तो सारे एल्गी अगुणित हैप्लॉइड होते हैं, लेकिन फ्यूकस, फ्यूकस एक वैसा ब्राउन एल्गी है जो डिप्लॉइड होता है। समझ रहे हो? याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है भाई? अरे गप्पे मारने आए हो, पढ़ाई करने आए हो, रिवीजन करने आए हो, बेहतर तरीके से ईमानदारी से मेहनत करने आए हो तो बताओ। याद रखना फ्यूकस क्या है? भूरी शैवाल है, ब्राउन एल्गी है और डिप्लॉइड है, याद रखना डिप्लॉइड। और स्पाइरोगायरा का हो गया भाई, स्पाइरोगायरा भी हमारे पास ग्रीन एल्गी है। तो पता होना चाहिए कौन सा ग्रीन है, कौन सा ब्राउन है और डिप्लॉइड कौन सा है, फ्यूकस। एनसीईआरटी का एग्जाम्पल्स हैं। क्लमाइडोमोनास, क्लमाइडोमोनास में सभी तरह का रिप्रोडक्शन होता है। जो क्लमाइडोमोनास है, कुछ क्लमाइडोमोनास की जातियां आइसोगेमस दर्शाती हैं, कुछ क्लमाइडोमोनास एनाइसोगेमस दर्शाते हैं, ऊगेमस, तीनों तरह के क्लमाइडोमोनास में देखा जाएगा। तो जो ए है ना वो वन, टू और थ्री दोनों से मैच करेगा। फ्यूकस और वॉल्वॉक्स एनसीईआरटी में देख रहा है, फ्यूकस और वॉल्वॉक्स एनसीईआरटी में दे रखा है अंडयुग्मी ऊगेमस।
फ्यूकस और वॉल्वॉक्स कैसे होते हैं? ऊगेमस, मतलब बी भी क्या आएगा? थर्ड, सी भी क्या आएगा? थर्ड। स्पायरोगायरा, स्पायरोगायरा क्या होगा? आइसोगेमस। अब उसमें भी याद रखना बच्चों, आप देखो क्लमाइडोमोनास और स्पायरोगायरा, इसमें दोनों में आइसोगेमस होगा, आइसो आइसो। क्लमाइडोमोनास में कैसे गैमीट्स होंगे? गतिशील। और स्पायरोगायरा में कैसे गैमीट्स होंगे? नॉन मोटाइल। तो आइसोगेमस क्लमाइडोमोनास की जातियाँ भी दिखाएँगी और स्पायरोगायरा की भी दिखाएँगी, लेकिन स्पायरोगायरा के गैमीट्स कैसे होंगे? नॉन मोटाइल होंगे, अगतिशील। और क्लमाइडोमोनास के गैमीट्स कैसे होंगे? गतिशील यानी मोटाइल। तो स्पायरोगायरा क्या हो गया? फर्स्ट। फ्यूकस वॉल्वॉक्स कैसे होंगे? ऊगेमस। और क्लमाइडोमोनास तीनों दिखाएगा। तो आंसर अपने पास क्या हो गया? इसका आंसर फोर्थ हो गया। क्या आंसर हो गया भाई? फोर्थ। और आइसोगेमस में याद रखना क्लमाइडोमोनास के गैमीट्स गतिशील या मोटाइल होंगे और स्पायरोगायरा में नॉन मोटाइल होंगे, अगतिशील। फिर क्या है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, which of the following algae, कौन सी शैवाल फूड, भोजन के रूप में, फूड यानी एडिबल होता है, खाने योग्य होता है। ठीक है प्रशांत जी, थैलोफाइटा की भी हम बात कर लेंगे बेटा। थैलोफाइटा में शैवाल आती है, ठीक है, कवक भी थैलोफाइटा में आता है, लेकिन कवक को तो अब फंगाई को तो हम अलग ही किंगडम में पढ़ते हैं, पर थैलोफाइटा का मतलब है ऐसे प्लांट्स हैं बच्चों जिसमें रूट, स्टेम और लीव्स विभेदित नहीं होती हैं। तो फूड में कौन-कौन से काम करते हैं? पॉरफायरा, लैमिनेरिया, सैरगैसम। पॉरफायरा कैसी एल्गी हो गई भाई? पॉरफायरा कैसी एल्गी है? रेड एल्गी, लाल शैवाल। लैमिनेरिया, सैरगैसम कैसी एल्गी है? Brown algae. तो पॉरफायरा लाल शैवाल, red algae, Laminaria, Sargassum brown algae, तीनों एनसीईआरटी में हैं, तीनों खाने योग्य होती हैं और तीनों लवणीय जल में, मराइन वाटर में पाई जाती हैं। तीनों लवणीय जल में पाई जाती हैं, मेराइन वाटर में पाई जाती हैं, तीनों खाने योग्य हैं। तो आंसर क्या होगा? एक से अधिक। पॉरफायरा रेड एल्गी ये भी खाने योग्य है, लैमिनेरिया सैरगैसम ब्राउन एल्गी ये भी खाने योग्य है। तो हमारे पास आंसर क्या हो गया? फोर्थ।
फिर ध्यान देंगे बच्चों, match the columns, carrageen, algin, agar agar, ये सब इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस हैं, सब के सब आर्थिक रूप से ज्यादा महत्वपूर्ण चीजें हैं भाई। तो ये तो सबको मालूम होता है। अगार अगार, अगार अगार हमको पता है एक सॉलिडिफाइंग एजेंट होता है। ये आइसक्रीम्स, जेलीज को गाढ़ा बनाने में किसका यूज किया जाता है? अगार अगार। जब आप सूक्ष्म जीवों का, माइक्रोब्स को लेबोरेटरी में कल्चर करते हो तो वहां पर माध्यम को ठोस बनाने के लिए, सॉलिडिफाई करने के लिए भी हम अगार अगार यूज करते हैं। तो अगार अगार किससे मिलता है भाई? रेड एल्गी से, लाल शैवाल से। कौन सी लाल शैवाल से? जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया। ये बहुत कॉमन है, आपको पता होना चाहिए। अगार अगार जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया से मिलेगा। एल्गिन, एल्गिन कहां होता है? भूरी शैवाल, ब्राउन एल्गी की सेल वॉल में मिलता है। तो एल्गिन या एल्गिनेट्स जिसे हम कहते हैं वो किसमें मिलता है? ब्राउन एल्गी से। और कैरागीन जो होता है ना बच्चों, कैरागीन मिलता है कॉन्ड्रस, एक आयरिश मॉस होती है, और वो कौन सी एल्गी है? रेड एल्गी। तो कॉन्ड्रस किससे मिलेगा? कैरागीन भी, कैरागीन भी अगार अगार जैसा ही काम करता है बच्चों। आइसक्रीम को, जेलीज को गाढ़ा बनाने में हम कैरागीन यूज करते हैं, और कैरागीन भी किससे मिलता है? रेड एल्गी से, कॉन्ड्रस से। अगार अगार भी किससे मिलेगा? रेड एल्गी, जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया से। और एल्गिन ये एक हाइड्रोकोलॉइड है, किससे मिलता है? ब्राउन एल्गी से। तो आपके पास ए का क्या हो गया सेकंड, बी का क्या हो गया फर्स्ट, सी का हो गया थर्ड और फोर्थ। तो क्या आंसर चला गया भाई हमारे पास? थर्ड आंसर हो गया। तो इंपॉर्टेंट चीज है, वही सारे एग्जाम्पल्स हैं, इंपॉर्टेंट चीज। फिर बिल्कुल बच्चों ये चार्ट एनसीईआरटी का है, और आपने देखा होगा जब भी नीट में चार्ट पे कोई क्वेश्चन आता है तो वो चार्ट एनसीईआरटी का ले लेते हैं और उसमें बीच में से चीजों को हटा देते हैं। वैसा ही क्वेश्चन हम लिख रहे हैं। अब देखो बच्चों, इसमें तीन एल्गी हैं, क्या कहते हैं आपके पास, ग्रीन एल्गी, ब्राउन एल्गी और रेड एल्गी। क्लोरोफाइसी का मतलब यह हरित शैवाल है, फेओफाइसी का मतलब यह भूरी शैवाल है, और रोडोफाइसी का मतलब यह लाल शैवाल या रेड एल्गी है। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए ये एल्गी का जो वर्गीकरण है, ये जो एल्गी का क्लासिफिकेशन है ग्रीन, ब्राउन, रेड, किस बेसिस पर किया जाता है। तो जब हम एल्गी को तीन टाइप्स में क्लासिफाई करते हैं तो इसका बेसिक उद्देश्य, बेसिक तरीका है इनके प्रकाश संश्लेषी वर्णक या फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स के बेसिस पर।
मेनली तो हम क्लोरोफिल के बेसिस पर इन तीनों एल्गी को क्लासिफाई करते हैं मुख्य रूप से। इसके अलावा उनमें संचित भोजन, उनमें फ्लैजिला, उनकी सेल वॉल की संरचना, वो भी ध्यान में रखी जाती है। लेकिन सबसे प्रमुख मेन कारण उनको क्लासिफाई करने का क्या है? पिगमेंट्स। तो क्लोरोफाइसी ग्रीन एल्गी में क्लोरोफिल ए और बी मिलता है। ब्राउन एल्गी में क्या मिलेगा आपको? ब्राउन एल्गी में आपको मिलेगा क्लोरोफिल ए और सी। रेड एल्गी में आपको क्या मिलेगा? क्लोरोफिल ए और डी। तो ए और बी आपको किसमें मिल रहा है? क्लोरोफाइसी ग्रीन एल्गी में। क्लोरोफिल ए और सी किसमें मिल रहा है? रेड एल्गी में। और क्लोरोफिल ए और डी किसमें मिलेगा? Red algae. Brown algae में ब्लू, ब्राउन कलर किस कारण होता है? फ्यूकोजैंथिन के कारण। ब्राउन एल्गी में भूरा रंग किसका होगा भाई? फ्यूकोजैंथिन। और रेड एल्गी में लाल कलर, रेड एल्गी में ला, लाल कलर किस कारण होगा? फाइकोएरिथ्रिन के कारण। किसके कारण? फाइकोएरिथ्रिन के कारण। फिर स्टोर्ड फूड, ग्रीन एल्गी में स्टोर्ड फूड क्या होगा बच्चों? स्टार्च। ब्राउन एल्गी में मैनिटॉल और लैमिनेरिन हमने देख लिया। रेड एल्गी में फ्लोरिडियन स्टार्च। फिर फ्लैजिला, ग्रीन एल्गी में दो से आठ फ्लैजिला होते हैं, इक्वल होंगे और शीर्ष पर मिलेंगे। ब्राउन एल्गी में दो होते हैं, दोनों अनइक्वल और साइड में मिलते हैं। और रोडो रे, मैंने कहा था रेड एल्गी में फ्लैजिला नहीं होगा, नहीं होगा। तो एक्स क्या हो गया? ए और सी। एक्स क्या हो गया? ए और सी हो गया। ठीक है। फिर वाई क्या हो गया? स्टार्च। और जेड क्या हो गया? फ्लैजिला एब्सेंट। तो आंसर हमारे पास क्या चला गया भाई? फोर्थ। और इससे हमने पूरा जो एनसीईआरटी का चार्ट है वो भी आपको याद रख लेना है, ठीक है भाई। तो chlorophyll A B, A C, A D, brown colour fucoxanthin, red colour phycoerythrin के कारण होगा। फिर चले बच्चों आगे, नेक्स्ट डायग्राम्स। मैंने कहा था ये जो चैप्टर्स हैं, plant kingdom है, एनिमल किंगडम है, इसमें डायग्राम्स पे बहुत चीजें पूछी जाती हैं। तो पहली चीज, ये तीनों जो एल्गी हैं, अगर आप बता पा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। ये तीनों किसके एग्जाम्पल्स हैं? भूरी शैवाल या ब्राउन एल्गी के। ये तीनों हमारे पास किस तरह की शैवाल हैं भाई? कौन सी है? भूरी शैवाल है या ब्राउन एल्गी है? अब कौन कौन से हैं देख के बताओ तो भाई, कौन कौन से हैं? इनमें से ई का का है? ई तो हमको पता है डिक्टियोटा है, ई तो हम सबको पता है भाई का है, डिक्टोटा है। ये का है, ई का है भाई, फ्यूकस है ना, ई का है, फ्यूकस है। और ई हमारे पास का है, लैमिनेरिया है। तो ए हमारे पास क्या हो गई भाई, लैमिनेरिया। बी हमारे पास हो गई फ्यूकस, सी का हो गया डिक्टियोटा। तीनों ब्राउन एल्गी हैं। खासियत क्या क्या है? और लैमिनेरिया से आयोडीन प्राप्त होता है, पता है, लैमिनेरिया से आयोडीन मिलता है। ये खाने योग्य एल्गी है। फ्यूकस कौन सी है? डिप्लॉइड ब्राउन एल्गी है, डिप्लॉइड, याद रखना, ठीक है। फिर ये का डायग्राम है भाई, ये भी एनसीईआरटी का डायग्राम है। किसका डायग्राम है बताओ, किसका डायग्राम है? मर्केंशिया। और मर्केंशिया क्या होता है? ये रिक्सिया और मर्केंशिया किसमें आते हैं भाई? लिवर वर्ट्स में आते हैं। किसमें आते हैं? लिवर वर्ट्स। और लिवर वर्ट्स किसके अंदर आएंगे? ब्रायोफाइट्स में। लिवर वर्ट्स किसमें आएंगे भाई? ब्रायोफाइट्स में। तो ब्रायोफाइट्स में लिवर वर्ट्स आते हैं, उसमें मर्केंशिया। अब ये मर्केंशिया हमको पता है मोनोइशियस होता है या डाइशियस, एक लिंगाश्रयी होता है या द्विलिंगाश्रयी। तो मर्केंशिया में फीमेल अलग होता है, मेल अलग होता है। तो जब मेल और फीमेल मर्केंशिया अलग अलग हैं, ये फीमेल थैलस, ये मेल थैलस, तो कैसा होता है मर्केंशिया? डाइशियस। मर्केंशिया कैसा होगा भाई? डाइशियस, याद रखना। मेल अलग होता है, फीमेल अलग होता है। तो एक्स क्या हो गया आपके पास? फीमेल मर्केंशिया। वाई क्या हो गया? मेल मर्केंशिया। तो ब्रायोफाइट्स में लिवर वर्ट्स का एग्जाम्पल है, और लिवर वर्ट्स में जब मर्केंशिया है, याद रखना डाइशियस। फीमेल थैलस अलग होता है, मेल थैलस अलग होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। अब ये आपके पास क्या है? साइलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, स्फेनोप्सिडा, टेरोप्सिडा, ये सब एनसीईआरटी में दे रखा है, ये सारे क्लास। तो टेरिडोफाइट्स याद हैं आपको? कौन से प्लांट्स हो गए भाई? टेरिडोफाइट्स। टेरिडोफाइट्स में कितने वर्ग होते हैं? चार वर्ग होते हैं। तो ये टेरिडोफाइट्स के चारों वर्ग हैं भाई। टेरिडोफाइट्स के क्या है? टेरिडोफाइट्स के ये चारों वर्ग हैं। सबसे पुराना, सबसे पुराना टेरिडोफाइट कौन सा होगा? साइलोप्सिडा, ठीक है। फिर लाइकोप्सिडा आता है। लाइकोप्सिडा को क्या कहते हैं? Club mosses.
स्फेनोप्सिडा को क्या कहते हैं भाई? घोड़े की पूंछ, हॉर्स टेल। ये घोड़े की पूंछ जैसे दिखते हैं, तो हॉर्स टेल किसमें आते हैं? टेरिडोफाइट्स में। और फर्न्स सबसे बड़ा समूह, टेरिडोफाइट का सबसे बड़ा समूह फर्न्स किसमें आते हैं? टेरोप्सिडा में। तो साइलोप्सिडा में क्या आता है? साइलोटम आता है भाई। ये लिविंग फॉसिल है, जीवित जीवाश्म पता है ना आपको? लिविंग फॉसिल के उदाहरण याद रखना। एक जिम्नोस्पर्म भी होता है लिविंग फॉसिल, याद है? गिंको, गिंको बाइलोबा, वो भी लिविंग फॉसिल है। साइलोटम ये भी लिविंग फॉसिल है, जीवित जीवाश्म। जीवित जीवाश्म का होते हैं भाई? ऐसे प्लांट जिसमें जैव विकास, एवोल्यूशन होना बंद हो गया है। तो जीवित तो हैं, जिंदा तो हैं, लेकिन अब वो एवल इवॉल्व नहीं कर रहे हैं भाई। लाइकोप्सिडा में आपको क्या मिलेगा? सेलेजिनेला और लाइकोपोडियम। जो सेलेजिनेला और लाइकोपोडियम है वो किसमें आएँगे? लाइकोप्सिडा में। स्फेनोप्सिडा घोड़े की पूंछ, इक्विसेटम, इसका डायग्राम भी एनसीईआरटी में है, याद रखना। इक्विसेटम याद है, घोड़े की पूंछ जैसा होता है। हाँ, ये स्ट्रोबिलस या कोन बना रखा है, ऐसा स्ट्रक्चर किसका होगा भाई? इक्विसेटम का। और सारे फर्न्स, ड्रायोप्टेरिस, टेरिस, एडिएंशियम, एडिएंशियम को हम वॉकिंग फर्न भी कहते हैं। तो ये आपके पास साइलोप्सिडा, ए का क्या हो गया फोर, बी का क्या हो गया थर्ड, सी का क्या हो गया सेकंड, और डी का क्या हो गया फर्स्ट। आपने देखा होगा बच्चों, लास्ट के दो तीन सालों से मैच द कॉलम्स पे बहुत सारे सवाल आते हैं। तो स्टेटमेंट्स कितने सही हैं, कितने गलत हैं, इस पे क्वेश्चंस याद रखना है। मैच द कॉलम्स वाले क्वेश्चंस भी अच्छी तरह से ध्यान रखने हैं। ठीक है बच्चों, फिर क्या है, ये तो बहुत आसान है, इसमें हम टाइम नहीं खराब करेंगे। Fusion of two motile gametes which are dissimilar in size. जैसे ही आकार में से साइज में डिसिमिलर हो जाते हैं, अनाइसोगेमस। ठीक है, जैसे ही साइज में डिसिमिलर आते ही, डिसिमिलर आते ही आप क्या यूज करोगे शब्द अनाइसो। तो इसमें हम टाइम खराब नहीं करेंगे। अब ध्यान से भाई, अब क्वेश्चंस का थोड़ा सा स्केल मैंने बढ़ा दिया है, ध्यान से समझना क्या क्या क्वेश्चन है। अब देखो बच्चों, अब प्लांट एक पादप है जिसमें कैसा है, थैलस लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें कौन सा संगठन है, थैलस। ठीक है, अब थैलस रूपी उसमें क्या है बच्चों, राइजॉइड्स, मूलाभास। अब आपको ध्यान आएगा सर राइजॉइड्स या मूलाभास कहां होते हैं, तो आपके दिमाग में सबसे पहले एक स्पार्क, एक घंटी क्या बजनी चाहिए कि सर राइजॉइड्स तो हैं वो ब्रायोफाइट्स में होते हैं।
ठीक है, राइजॉइड्स तो वैसे ब्रायोफाइट्स में होते हैं, तो कंफर्म कैसे करें, आगे देखें। हैप्लॉइड होता है, अबे तेरी प्लांट अगुणित हैप्लॉइड है, उसमें राइजॉइड्स हैं और उसको अपनी लाइफ साइकिल पूरा करने के लिए पानी चाहिए। तो ये तो किसमें कंफर्म हो सकता है? राइजॉइड्स हैं, मूलाभास, हैप्लॉइड प्लांट है और अपनी लाइफ साइकिल पूरा करने के लिए वाटर। तो टेरिडोफाइट को वाटर तो चाहिए, टेरिडोफाइट को वाटर तो चाहिए, लेकिन उसमें मूलाभास नहीं होता, वो मेन हैप्लॉइड नहीं होता, तो ये आउट हो गया। जिम्नोस्पर्म को और मोनोकॉट्स नहीं, आंसर क्या होगा आपके पास? ब्रायोफाइट्स। तो आंसर क्या हो गया भाई? ब्रायोफाइट्स। इनमें राइजॉइड्स हैं, ये हैप्लॉइड होते हैं और इन्हें पानी चाहिए फर्टिलाइजेशन के लिए। ठीक है बच्चों, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान देंगे। अब नेक्स्ट क्या है? प्लांट्स ऑफ दिस ग्रुप, किसी समूह के पादप कैसे हैं? द्विगुणित है, डिप्लॉइड है। चलो भाई, ये प्लांट कैसे है? डिप्लॉइड है। And they are well adapted to extreme conditions. ये शुष्क पारिस्थितिकी में रहने के लिए अनुकूलित होते हैं। ये कौन से हैं? ब्रायोफाइट्स को तो पानी चाहिए, वो तो पानी के आसपास रहते हैं। टेरिडोफाइट्स को भी फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए, वो भी पानी के आसपास। ये हिल स्टेशंस पे, ठंडे क्षेत्रों में तो कौन मिलता है? जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म कम पानी में भी अपने आप को अडेप्ट कर सकते हैं, क्योंकि उनकी पत्तियाँ एकदम नुकीली नीडल जैसी होती हैं, क्यूटिकल की मोटी परत होती है। तो ये तो एक्सट्रीम कंडीशन में तो कौन लग रहा है भाई? जिम्नोस्पर्म। कैसे कंफर्म करें? They grow bearing sporophylls, cones. अच्छा, अब तो कंफर्म है, हम तो हिल स्टेशन पे वो कोन्स लेकर आते थे भाई जिम्नोस्पर्म के। तो क्या कंफर्म हो गया भाई, ये कौन से प्लांट्स हैं? जिम्नोस्पर्म्स। किसको कंफर्म हो गया? ये कौन से हैं? जिम्नोस्पर्म्स। डिप्लॉइड होंगे, शुष्क वातावरण, एक्सट्रीम कंडीशंस में सर्वाइव करते हैं, मतलब बिना पानी, पानी की कमी में सर्वाइव करते हैं। और इनमें स्पोरोफिल्स हैं जो इकट्ठे होकर कोन्स यानी शंकु बनाते हैं। तो ये तो कौन से प्लांट्स हो गए हमारे पास? जिम्नोस्पर्म्स है। तो अब आगे चलें ध्यान से। जायंट रेडवुड ट्री बहुत कॉमन एग्जांपल है, बहुत कॉमन एग्जांपल है, और ऐसा लल्लू सवाल भी नीट में पूछेंगे, याद रखना।
ठीक है, तो सेकोया रेडवुड ट्री, रेडवुड सबसे बड़ा सेकोया रेडवुड ट्री कौन सा होता है? जिम्नोस्पर्म्स। जिम्नोस्पर्म में आपको मालूम होगा बहुत छोटे छोटे तो प्लांट्स होते ही नहीं हैं, मीडियम हाइट वाले श्रब्स होते हैं या बड़े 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 से पेड़ वृक्ष होते हैं। तो बड़े बड़े वृक्ष होते हैं और श्रब्स पाए जाते हैं जिम्नोस्पर्म्स में। और बहुत छोटे छोटे दिखे ना घास वास, तो वो तो एंजियोस्पर्म्स होंगी। तो हमको पता है ये सेकोया का होता है, जिम्नोस्पर्म होता है। तो ये तो क्लियर है। अब आगे, अब ध्यान देंगे, देखो ट्रू एंड फॉल्स वाला सवाल भी आता है। मैंने कहा था नया चीज लेकर आऊंगा, तो ट्रू एंड फॉल्स, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू फॉल्स वो भी आएगा, ध्यान रखना। तो फाइंड आउट क्या है, पहला क्वेश्चन देखो भाई, जिम्नोस्पर्म्स में पोलन्स और मेगास्पोर, पोलन मतलब नर संरचना है, मेल, मेगास्पोर यानी गुरु बीजाणु मतलब फीमेल संरचना है। They are produced in the same strobilus. अब सुन लेना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। जिम्नोस्पर्म्स जो होते हैं, याद रखना आपको, अगर आपसे पूछा जाए ये जिम्नोस्पर्म्स क्या हैं, डाइशियस हैं। हां, अधिकतर जिम्नोस्पर्म डाइशियस हैं, लेकिन एक अपवाद होता है, एक अपवाद, एक ऐसा जिम्नोस्पर्म जो डाइशियस नहीं है, मोनोइशियस है। कौन सा है बता दो, अगर याद है तो बता दो मेरे को। मोनोइशियस होता है पाइनस। ठीक है, वैसे तो सारे जिम्नोस्पर्म में मेल अलग है, फीमेल अलग है, मेल जिम्नोस्पर्म अलग, फीमेल जिम्नोस्पर्म अलग, लेकिन एक अपवाद है पाइनस। पाइनस कैसा होता है भाई? मोनोइशियस, उसमें मेल और फीमेल एक ही प्लांट पे मिलते हैं। फिर नेक्स्ट का है तो ई का है, they are produced in the same strobilus, ये फॉल्स नहीं भाई, जिम्नोस्पर्म में ज्यादातर जिम्नोस्पर्म तो डाइशियस हैं, तो ई तो गलत हो गया। अब दूसरा है प्रिमिटिव जिम्नोस्पर्म्स, आदिम प्रकार के जिम्नोस्पर्म्स तो सम बीजाणुता दर्शाते हैं, लेकिन विकसित जिम्नोस्पर्म्स विषम बीजाणुता दर्शाते हैं। अच्छा, ये तो नहीं पता, सारे जिम्नोस्पर्म्स हेटेरोस्पोरस होते हैं, याद रखना, सभी जिम्नोस्पर्म्स, सारे के सारे जिम्नोस्पर्म्स हेटेरोस्पोरस हैं। विषम बीजाणुता कैसे याद रखोगे, सुन लो, एल्गी, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स। शैवाल और ब्रायोफाइट्स सारे होमोस्पोरस होते हैं। शैवाल हो, ब्रायोफाइट्स हो, इन सब में एक ही प्रकार के बीजाणु, एक ही तरह के स्पोर बनते हैं, होमोस्पोरस।
टेरिडोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स में भी ज्यादातर, ज्यादातर टेरिडोफाइट्स समबीजाणुता दर्शाते हैं, होमोस्पोरस होते हैं, लेकिन केवल कुछ टेरिडोफाइट्स, और उसको मैं हमेशा आपको याद दिखाता हूं एम से, एजोला, आइसोइटीज, मार्सेलिया, सेलेजिनेला, सेल्विनिया, ये पांच ऐसे टेरिडोफाइट्स हैं जो कि विषम बीजाणुता दर्शाते हैं, और बाकी सारे जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स हेटेरोस्पोरस। आपको पता ही है ना, जिम्नोस्पर्म्स में बीज बनते हैं, एंजियोस्पर्म्स में बीज बनते हैं, तो बिना विषम बीजाणुता के, बिना हेटेरोस्पोरी के तो बीज बन ही नहीं सकते। तो सारे जिम्नोस्पर्म्स क्या होंगे? हेटेरोस्पोरस। तो ई भी फॉल्स हो गया भाई, दूसरा स्टेटमेंट भी फॉल्स हो गया। तीसरा, जिम्नोस्पर्म के अंदर जो भ्रूण पोष बनता है एंडोस्पर्म, वो निषेचन से पहले बन जाता है। देखो भ्रूण पोष एंडोस्पर्म जिम्नोस्पर्म में भी बनता है, एंजियोस्पर्म में भी बनता है। भ्रूण पोष एंडोस्पर्म जो है ना, वो जिम्नोस्पर्म में भी बनेगा और एंजियोस्पर्म में भी बनेगा। जिम्नोस्पर्म में फर्टिलाइजेशन निषेचन से पहले बन जाता है, इसलिए हैप्लॉइड या अगुणित। और एंजियोस्पर्म्स में आवृत बीजों में एंडोस्पर्म फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है, इसलिए त्रिगुणित या थ्री एन। तो जिम्नोस्पर्म एंडोस्पर्म हैप्लॉइड है और यह फर्टिलाइजेशन से पहले बनता है, बिल्कुल सही, ट्रू है भाई। एंजियोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म है भ्रूणपोष, वो त्रिगुणित होता है, ट्रिप्लॉइड, और वो निषेचन के बाद बनता है, सही, ये भी ट्रू। तो पहला फॉल्स, दूसरा फॉल्स, तीसरा ट्रू, चौथा ट्रू, कौन सा होगा? फोर्थ ऑप्शन जाएगा भाई। आंसर क्या जाएगा? फोर्थ। याद रखना, पाइनस आ जाए, साइकस आ जाए, पाइनस, साइकस, जिम्नोस्पर्म का भ्रूण पोष पूछ लें तो अगुणित हैप्लॉइड, और एंजियोस्पर्म का पूछें तो थ्री एन। ठीक है भाई, चलो आगे। अब ध्यान से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है इसमें। प्रशांत जी का एक सवाल आया है, सर इंसेक्टिवोरस प्लांट, जो कीटनाश, जो कीट भक्षी पादप हैं, वो कीट क्यों खाते हैं? तो बेटा जो इंसेक्टिवोरस प्लांट्स है ना प्रशांत जी, वो ऐसी मृदा में पाए जाते हैं, ऐसे सॉइल में पाए जाते हैं जहां पर नाइट्रोजन की कमी होती है। तो नाइट्रोजन डेफिशिएंट सॉइल में वो ग्रो करते हैं, तो कीटों से उनको नाइट्रोजन का पोषण मिलता है। ठीक है, यहां पर चेक करने आए हो तो कभी कोई दिक्कत नहीं है, बुला लो जिसको चेक करना है, काहे टेंशन ले रहे हो, बट मेहनत करना है, सीखने रहा है, बहुत चीजें सिखा दूंगा आपको। तो सुन लो भाई, ब्रायोफाइट है, टेरिडोफाइट है, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, सब में हैप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स दे रखे हैं दस।
ठीक है, सुन लो भाई, जो एन हैप्लॉइड है वो क्या है? 10 है। अब आपको गुणसूत्र की संख्या बतानी है। देखो भाई, ये क्वेश्चन अगर ढंग से कर लिया ना, मतलब पूरा चैप्टर का निचोड़ है ये, याद रखना, पूरे का है चैप्टर का निचोड़ है, सुनना। ब्रायोफाइट का मूलाभास यानी ब्रायोफाइट के राइजॉइड की बात हो रही है। तो पहली चीज आपको ध्यान रखना है, ब्रायोफाइट जो है वो क्या है? ब्रायोफाइट की मेन प्लांट बॉडी क्या होती है? ब्रायोफाइट की मेल प्लांट बॉडी होती है गेमीटोफाइट, युग्मकोद्भिद। ब्रायोफाइट्स जो है सुन लेना, ब्रायोफाइट की मुख्य पादप काय मेन प्लांट बॉडी अगुणित होती है, अगुणित होती है यानी गेमीटोफाइट जो है वो अगुणित है। तो ब्रायोफाइट्स के जो मूलाभास है राइजॉइड, वो भी तो एन होंगे। तो ई का होगा भाई एन, मतलब 10। फिर नेक्स्ट क्या है? जिम्नोस्पर्म का एंडोस्पर्म। अभी हमने बात की है, अभी हमने बात की है कि जो अनावृत बीजी हैं, जिम्नोस्पर्म है, ऊ का है भाई एंडोस्पर्म, उनका एंडोस्पर्म भी एन अगुणित होता है क्योंकि वो निषेचन से पहले बनता है। ठीक है, तो वो फर्टिलाइजेशन से पहले बनने वाला है, तो ये भी एन होगा। फिर ध्यान देंगे नेक्स्ट, टेरिडोफाइट। टेरिडोफाइट का प्रोथैलस है, ये क्या होता है कौन बताएगा? टेरिडोफाइट सुन लेना, टेरिडोफाइट की जो मेन प्लांट बॉडी है, मुख्य प्लांट बॉडी है, वो तो डिप्लॉइड होती है। टेरिडोफाइट की main plant body diploid sporophyte होती है, तने, पत्ती और जड़े में विभेदित होती है। लेकिन जो होमोस्पोरस टेरिडोफाइट्स हैं उनमें जो युग्मकोद्भिद, जो गेमीटोफाइट बनता है, उसे प्रोथैलस कहते हैं। तो प्रोथैलस क्या है? ये टेरिडोफाइट का युग्मकोद्भिद है। टेरिडोफाइट का स्वतंत्र जीवी युग्मकोद्भिद प्रोथैलस, ये भी एन होगा। ठीक है, टेरिडोफाइट तो डिप्लॉइड होते हैं, याद रखना, टेरिडोफाइट्स तो डिप्लॉइड होते हैं सर, डिप्लॉइड स्पोरोफाइट होता है उसकी प्लांट बॉडी, लेकिन जब उसकी लाइफ साइकिल में युग्मकोद्भिद बनता है गेमीटोफाइट, उसे प्रोथैलस कहते हैं, वो एन होता है। फिर नेक्स्ट आओ ब्रायोफाइट। ब्रायोफाइट हमने कहा सर उसका मेन प्लांट बॉडी युग गेमीटोफाइट है, एन होता है, लेकिन ब्रायोफाइट के फुट और सीटे पूछे हैं। फुट एंड सीटे तो ब्रायोफाइट्स के अंदर बीजाणुद्भिद है। ब्रायोफाइट्स के जो स्पोरोफाइट है यानी डिप्लॉइड, वो फुट, सीटे और कैप्सूल में विभेदित होता है। किसमें?
किसमें? फुट सीटे और कैप्सूल में टू एन, तो ये टू एन हुआ बीस, क्योंकि फुट एंड सीटे ब्रायोफाइट का क्या है? बीजाणुद्भिद, स्पोरोफाइट टू एन। फिर है एंडोस्पर्म, एंजियोस्पर्म का आवृत बीजियों का भ्रूणपोष हमें पता है थ्री एन होगा। और टेरिडोफाइट, टेरिडोफाइट में एंथरोजॉइड, एंथरोजॉइड तो क्या होता है? Mother cell N. एंथरोजॉइड क्या रहेगा भाई? टेन रहेगा, क्योंकि टेरिडोफाइट में एंथरोजॉइड मदर सेल कब बनेगा? प्रोथैलस में बनेगा और वो अगुणित होगा। तो पहला दस, दूसरा दस, तीसरा दस, चौथा बीस, पांचवा तीस, दस। आंसर क्या है? फोर्थ। याद रखना डिप्लॉइड कौन सा है, हैप्लॉइड कौन सा है, स्पोरोफाइट। फुट सीटे और कैप्सूल भी टू एन होगा मधु जी, लेकिन कैप्सूल के अंदर जब मियोसिस होगा तो अगुणित हैप्लॉइड स्पोर बन जाएंगे। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, प्रोथैलस याद रखना। प्रोथैलस टेरिडोफाइट का का होगा भाई? गेमीटोफाइट। और ब्रायोफाइट में फुट सीटे कैप्सूल क्या होंगे? स्पोरोफाइट, याद रखना भाई। फिर चलें नेक्स्ट, ध्यान रखेंगे अब हाउ मेनी। अब क्वेश्चन क्या है देखो, आपको बताना है टेरिडोफाइट्स और ब्रायोफाइट में कॉमन लक्षण क्या है। मतलब आपको वो लक्षण बताने हैं, वो कैरेक्टर्स बताने हैं जो टेरिडोफाइट्स और ब्रायोफाइट्स दोनों से मिलते हैं। ठीक है, तो टेरिडोफाइट्स और ब्रायोफाइट्स दोनों में कौन से लक्षण पाए जाते हैं यह देखना है। तो आर्कीगोनिया और एंथेरिडियम, एंथेरिडिया और आर्कीगोनिया, मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर और फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर, पुंधानी और स्त्रीधानी दोनों में मिलता है, बिल्कुल सही, दोनों में मिलता है भाई। आर्कीगोनिया एंथेरिडिया दोनों में मिलेगा, बिल्कुल। टेरिडोफाइट ब्रायोफाइट्स दोनों में मिलता है। Presence of independent photosynthetic gametophyte, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सुनना स्टेटमेंट ये। प्रेजेंस ऑफ इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट मतलब स्वतंत्र, फोटोसिंथेटिक मतलब प्रकाश संश्लेषी, गेमीटोफाइट दोनों में मिलता है। देखना ब्रायोफाइट की तो मेन प्लांट बॉडी ही, जो ब्रायोफाइट है ना बच्चों, ब्रायोफाइट की तो मेन प्लांट बॉडी ही गेमीटोफाइट है। ब्रायोफाइट की तो जो मुख्य प्लांट बॉडी है वही गेमीटोफाइट है। हां, तो वो स्वतंत्र है, प्रकाश संश्लेषी है, इंडिपेंडेंट है, बिल्कुल। टेरिडोफाइट्स में, टेरिडोफाइट्स की मेन प्लांट बॉडी तो स्पोरोफाइट होती है, बिल्कुल, लेकिन जो टेरिडोफाइट्स हैं उनका जो गेमीटोफाइट बनता है, अभी मैंने बताया, वो प्रोथैलस। जो टेरिडोफाइट्स में गेमीटोफाइट बनेगा ना, प्रोथैलस, वो भी तो इंडिपेंडेंट है, वो भी स्वतंत्र होता है, ये भी प्रकाश संश्लेषी होता है। तो दोनों ये भी सही है भाई, ई भी दोनों में मिलेगा। इंडिपेंडेंट फोटोसिंथेटिक गेमीटोफाइट ब्रायोफाइट तो होता ही है, लेकिन टेरिडोफाइट में भी बनेगा। टेरिडोफाइट में जो प्रोथैलस बनेगा वो स्वतंत्र जीवी और प्रकाश संश्लेषी है। फिर का है तीसरा, formation of sporophyte from zygote. Zygote से बीजाणुद्भिद बनता है, बिल्कुल सही। जाइगोट क्या है? टू एन, तो जाइगोट जो युग्मनज है उससे बीजाणुद्भिद स्पोरोफाइट बिल्कुल बनेगा भाई, बिल्कुल बनेगा, दोनों में बनेगा, ये भी दोनों में बनेगा लक्षण। फिर नेक्स्ट है चौथा, presence of multicellular gametophyte and sporophyte. मतलब इसमें जो बीजाणुद्भिद है और युग्मकोद्भिद है दोनों बहुकोशिकीय होंगे, बिल्कुल। देखो भाई यही तो खासियत है, टेरिडोफाइट हो या जिम्नोस्पर्म या ब्रायोफाइट्स हो, दोनों की लाइफ साइकिल कैसी होती है भाई? दोनों की लाइफ साइकिल होती है हैप्लोडिप्लॉन्टिक। ब्रायोफाइट्स हो, टेरिडोफाइट्स हो, दोनों की लाइफ साइकिल कैसी होती है? हैप्लोडिप्लॉन्टिक। और हैप्लोडिप्लॉन्टिक चक्र का मतलब ही यही है कि गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट दोनों बहुकोशिकीय, दोनों मल्टीसेल्युलर हो। हैप्लोडिप्लॉन्टिक चक्र का मतलब ही यही है। हैप्लोडिप्लॉन्टिक साइकिल का मतलब है the gametophyte and sporophyte are both multicellular. Are you getting what I'm trying to say, my friends? I am trying to say that both bryophytes and pteridophytes have multicellular gametophytes, you know? Okay, so fine. तो टेरिडोफाइट्स हो या ब्रायोफाइट्स हो, याद रखना दोनों में गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट क्या होगा? डिप्लो, जो मल्टीसेल्युलर, बहुकोशिकीय। तो फिर सारे स्टेटमेंट सही हैं भाई, फिर इसमें सारे स्टेटमेंट्स दोनों के लिए लॉजिकल हैं, ठीक है। बस याद रखना ब्रायोफाइट्स में डोमिनेंट अवस्था, ब्रायोफाइट्स में डोमिनेंट अवस्था का हो जाएगी भाई? गैमेटोफाइट है। और टेरिडोफाइट में डोमिनेंट अवस्था का हो जाएगी? स्पोरोफाइट है, ठीक है।
चलो फटाफट आगे देखें भाई। ये पता है आपको पाइनस सीड जो हैं, पाइनस के बीज can not germinate and establish without fungal association. क्यों? बताया था कल, बताया था, क्योंकि ये अविकल्पी एसोसिएशन है। कैसा है? ऑब्लिगेटरी, यानी कैसा संयोजन है? अविकल्पी। तो अविकल्पी का मतलब है रह ही नहीं सकता भाई। अगर कवक ना हो, अगर फंगाई ना हो, फंगल हाइफे ना हो, तो पाइनस के बीज जर्मिनेट भी नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो बहुत आसान था, इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको। अब ध्यान से, which of the following statement is correct है, इनमें से कौन कौन से करेक्ट हैं, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ई भी। पहला है बच्चों की जो हॉर्स टेल्स हैं वो जिम्नोस्पर्म होते हैं। बताओ तो अब ये रिवीजन कर रहे हो, हॉर्स टेल जिम्नोस्पर्म होते हैं का? अरे हॉर्स टेल्स, हॉर्स टेल्स किसका उदाहरण है? हॉर्स टेल्स में इक्विसेटम आता है। अरे तो कहा भाई जिम्नोस्पर्म कहां हुआ? ये तो टेरिडोफाइट हुए ना। जो हॉर्स टेल्स हैं, घोड़े की पूंछ वाले जो हैं, इक्विसेटम हैं, अरे वो जिम्नोस्पर्म्स है क्या? वो जिम्नोस्पर्म नहीं है, वो क्या है? वो टेरिडोफाइट है, याद रखना। फिर दूसरा क्या है? सेलेजिनेला हेटेरोस्पोरस, सैल्विनिया होमोस्पोरस। अच्छा, सेलेजिनेला तो हेटेरोस्पोरस है, सैल्विनिया होमोस्पोरस है, तो याद करो, याद करो बच्चों, हम हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स, ठीक है, हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स की बात हो रही है यहां पर। हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स को याद रखने का तरीका बताया हुआ है मैंने आपको। हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स ये पांच होते हैं, और ये पांच तरह के हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स एजोला, आइसोइटीज, मार्सेलिया और एस एस सेलेजिनेला और सैल्विनिया। तो सेलेजिनेला और सैल्विनिया दोनों क्या हैं? हेटेरोस्पोरस। तो ये भी गलत हो गया ना, क्योंकि सेलेजिनेला और सैल्विनिया दोनों हेटेरोस्पोरस होते हैं। फिर तीसरा क्या है बच्चों? ओव्यूल्स जो हैं they are not enclosed by ovary in gymnosperm. हां, कुछ तो सही लगा। चौथा, स्टेम्स, तना, साइकस में और सेड्रस में अनब्रांच्ड होता है का भाई? साइकस में तो अशाखित होता है मान लिया, लेकिन सेड्रस में अरे नहीं भाई, पाइनस में और सेड्रस में तना कैसा होता है? शाखित होता है भाई, ब्रांच्ड होता है।
क्लियर है भाई? तो आपके पास कौन सा स्टेटमेंट सही हुआ? तीसरा स्टेटमेंट ही क्या हुआ भाई? हुआ। अरे तेजपाल जी आपका कमेंट नहीं देखे हैं हम। नवीन जी ने पूछा है सर एंटीबायोटिक्स कहां से होती है? तो बेटा एंटीबायोटिक्स जो है ना वो कवक से भी प्राप्त होती है और you bacteria के अंदर एक्टिनोमाइसिटीज आता है। You bacteria के अंदर एक्टिनोमाइसिटीज आते हैं ना, स्ट्रेप्टोमाइसिस, उससे भी एंटीबायोटिक्स मिलती है। तो कवक से भी मिलती है और किससे मिलती है? एक्टिनोमाइसिटीज से भी, जो you bacteria में आते हैं। अरे सैनी जी क्या हाल है आपके? तो अब नेक्स्ट देखो भाई, सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट बात करें, आ जाओ कौन कौन से करेक्ट स्टेटमेंट हैं। सैल्विनिया, गिंको, पाइनस सब जिम्नोस्पर्म है। पाइनस जिम्नोस्पर्म है, बिल्कुल मान लिया भाई। गिंको बिल्कुल मान लिया भाई, जिम्नोस्पर्म है। सैल्विनिया नहीं है भाई, सैल्विनिया तो अभी हमने देखा टेरिडोफाइट है, तो ई तो नहीं जाएगा ना, नहीं देख रहा ना। अब फिर अरे तेजपाल जी कैसे हैं आप? बहुत अच्छा, बढ़िया। Gymnosperms are both homosporous and heterosporous, बताया ना नहीं, सारे जिम्नोस्पर्म हेटेरोस्पोरस होंगे, सारे के सारे जिम्नोस्पर्म हेटेरोस्पोरस होंगे भाई, कोई जिम्नोस्पर्म होमोस्पोरस नहीं होता। जो भी बीज बनाते हैं जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म, जो बीज बना रहा है, सीड बना रहा है, वो नहीं हो सकता होमोस्पोरस, तो ई भी गलत हो गया। सेकंड का है भाई, लीव्स ऑफ जिम्नोस्पर्म्स, पत्तियां जो हैं जिम्नोस्पर्म्स की, they are not well adapted to extreme. अभी तो हमने देखा कि जिम्नोस्पर्म की पत्तियां नीडल जैसी होती हैं, पतली पतली नुकीली होती हैं, ताकि उनमें ट्रांसपीरेशन कम हो सके। क्यूटिकल की मोटी परत होती है ताकि ट्रांसपीरेशन वाष्पोत्सर्जन कम कर सके, और अंदर की ओर धसे हुए संकन स्टोमेटा होते हैं। तो पत्तियां तो अनुकूलित हैं, अडेप्टेड हैं पानी बचाने के लिए, तो ई भी गलत हो गया भाई। तो हमें पता है सेकोया क्या है, सेकोया रेडवुड ट्री है, और रेडवुड ट्री है तो वह सबसे बड़े पेड़ों में से आता है, बिल्कुल सही, ठीक है। तो देखो भाई रिवीजन बढ़िया तरीके से। अब देखो हमेशा मैं लास्ट में हमेशा बताता हूं, हमेशा बताता हूं मैं आप लोगों को कि तरीका जो है पढ़ने का, क्लासिफिकेशन पढ़ने का, तो बक्से में ही है। जो ज्ञान इतना अर्जित कर रहे हो ना, उन सबको एक बक्से में डालो और फिर उस बक्से को ऐसा खोलो कि ज्ञान का जो रोश, जो, जो, जो क्या कहते हैं प्रकाश है ना, वो फैल जाए सब तरीके से।
तो वॉल्वॉक्स, यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगायरा, फ्यूकस, लैमिनेरिया। अब मेरे को बताओ इसमें फटाफट फटाफट बताओ इसमें कि इसमें से कौन कौन सी ग्रीन एल्गी है, कौन सी ब्राउन एल्गी है और कौन सी रेड एल्गी है। देखो भाई सवाल कैसे बनाएगा वो, नीट वाला जो पेपर है एनटीए क्या कर सकता है भाई, एनटीए जो है वो क्या क्या कर सकता है, वो आपसे यह बोल सकता है इनमें से कितने ऐसे जीवाणु हैं, इसमें से कितने ऐसे शैवाल हैं जिनमें फ्लोरिडियन स्टार्च है। समझ रहे हो आप? अगर आपसे यह पूछ ले कि इनमें से कितनी ऐसी शैवाल है जिसमें क्या है, फ्लोरिडियन स्टार्च है, तो क्या ढूंढोगे? रेड एल्गी ढूंढोगे ना, लाल शैवाल ही तो ढूंढोगे। तो बताओ तो क्या क्या है। वॉल्वॉक्स क्या हो गया, साथ साथ बताते जाओ, ग्रीन एल्गी। यूलोथ्रिक्स क्या हो गया, ग्रीन एल्गी। स्पाइरोगायरा क्या हो गया, ग्रीन एल्गी। फूकस क्या हो गया, फ्यूकस, ब्राउन एल्गी। लैमिनेरिया क्या हो गया, ब्राउन एल्गी। बताओ फटाफट। डिक्टियोटा क्या हो गया, ब्राउन एल्गी। पॉरफायरा क्या हो गया भाई, रेड एल्गी। पॉलीसाइफोनिया क्या हो गया, रेड एल्गी। सारगासम क्या हो गया, ब्राउन एल्गी। जेलिडियम क्या हो गया, रेड एल्गी। ग्रेसिलेरिया क्या हो गया, रेड एल्गी। क्लोरेला क्या हो गया, green. Chlamydomonas green. Chara green. Ectocarpus brown. ये ध्यान रख लिया, ये ध्यान रख लिया इस तरीके से तो फिर सब निकाल लोगे ना। फ्लोरिडियन स्टार्च किसमें होगा, आपको पता है रेड में होगा। ठीक है, आपसे यह पूछ लिया जाए कि इनमें से क्लोरोफिल ए और सी किसमें होगा, क्लोरोफिल ए और सी किसमें होगा, तो क्या ढूंढोगे, ब्राउन एल्गी ढूंढोगे। समझ रहे हो? स्टार्च किसमें स्टोर्ड फूड मटेरियल है, तो किसे ढूंढोगे, ग्रीन एल्गी को। तो इस तरह से तैयारी करना हमेशा, जब आप बॉक्स बना लो, बॉक्स में एग्जाम्पल्स लिखो और उसको पढ़ते रहो। अब इसी तरह से, अब देखो ये तो सिर्फ एल्गी है, वो सिर्फ एल्गी थी। अब देखो इस एग्जाम्पल में तेरी इसमें सारा plant kingdom है। याद रखना, इसका अच्छी तरह स्क्रीनशॉट ले लो और इसको सॉल्व करो। इसमें मैंने सारे एग्जाम्पल्स डाल दिए हैं भाई। इसमें आपके पास ब्रायोफाइट्स हैं, टेरिडोफाइट्स हैं, जिम्नोस्पर्म्स हैं, एंजियोस्पर्म्स हैं। तो अब ध्यान से, अब इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बना सकता हूं। इसमें आपसे मैं पूछ सकता हूं मेन प्लांट बॉडी गेमीटोफाइट किसकी होगी, इसमें मैं सवाल क्या पूछ सकता हूं कि मेन प्लांट बॉडी, मुख्य पादप काय, मेन प्लांट बॉडी गेमीटोफाइट किसकी होगी, तो क्या ढूंढोगे इसमें? तो फिर आप ब्रायोफाइट्स ढूंढोगे। तो अब किसमें ढूंढोगे? इसमें ब्रायोफाइट्स ढूंढोगे। फिर मैं आपसे पूछूं कि इनमें से किस किस में बीज बनेंगे, इनमें से कौन कौन में सीड्स बनेंगे, तो क्या ढूंढोगे? जिम्नोस्पर्म्स ढूंढोगे, एंजियोस्पर्म्स ढूंढोगे। इसमें आपसे मैं पूछ लिया जाए कि इन इसमें प्रोथैलस किसमें बनेगा, प्रोथैलस किसमें बनेगा, तो क्या ढूंढोगे? होमोस्पोरस टेरिडोफाइट्स ढूंढोगे। तो इस तरह से याद रखना है बच्चों, ये सारे एग्जाम्पल्स तो हैं, लेकिन इसमें कितने तरह के सवाल जो हैं वो बना सकते हैं। तो हमेशा जब आप लास्ट में ये पढ़ो ना, लास्ट में जब आप ये से बॉक्स बनाओ तो आप खुद आइडेंटिफाई करो इसमें फर्न्स कौन से हैं, इसमें से बायो फर्टिलाइजर के रूप में कौन पाया जाता है, ठीक है, इसमें बायो फर्टिलाइजर के रूप में कौन होगा, तो आपको पता है एजोला, क्योंकि एजोला के साथ कौन है, एजोला के साथ कौन होता है भाई, एजोला के साथ भी एनाबीना पाई जाती है। तो इस तरह से याद रखना है, ठीक है। और बहुत सारे क्वेश्चन देखो, इसमें मॉसेस कौन सी हैं आपसे पूछ लिया जाए तो मॉसेस आपको पता होना चाहिए। ब्रायोफाइट्स में लिवर वर्ड्स होते हैं, लिवर वर्ड्स के अलावा जो होती है मॉसेस होती हैं, तो स्फेगनम है, फ्यूनेरिया है, ये क्या है। फिर आपसे हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स पूछ सकते हैं। तो इसी तरह से ध्यान रखना है भाई, याद रखना बच्चों क्लासिफिकेशन। देखो Biology जो है ना, एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन ये है, धारणा मिथ ये है कि भाई बहुत रटना पड़ता है, ऐसा नहीं है। क्लासिफिकेशन के कुछ चैप्टर्स हैं, जैसे मैंने कहा था बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन है और हमने पादप जगत भी देख लिया। इसमें जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे, और प्रैक्टिस का मतलब है जितने ज्यादा एक खाली पन्ने पर बक्से में एग्जाम्पल्स डालोगे और उसके, उसके साथ उसे सॉल्व करोगे तो बहुत सही रहेगा और बहुत मजा आएगा। ठीक है बच्चों, तो इसी तरह से मन लगाकर पढ़ते रहो और ईमानदारी से अगर अच्छा लग रहा है ना आपको ये दो दिन से जो गियर अप बैचेस, तो बताओ लोगों को, बताओ अपने स्टूडेंट्स को, दोस्तों को, रिलेटिव्स को कि ईमानदारी से सही तरीके से बहुत जबरदस्त पढ़ाई हो रही है और मेहनत करते रहो, सफलता आपकी होना निश्चित है। ठीक है बच्चों, चलो फिर नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.